दोस्तों iQOO जो कि वीवो की ही सब ब्रांड है, इसने एक नया फ़ोन लॉन्च किया है iQOO 11, जो कि फ़ोन एकदम तगड़ा निकल के आता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम इसको कंपेयर करेंगे टेक्नो के फ्लैगशिप फ़ोन के साथ में, जो कि है Tecno Phantom X2। तो आज की इस वीडियो में हम एकदम डिटेल में कंपेयर करने वाले हैं। तो अगर आपको मेरा पॉइंट ऑफ व्यू जानना है तो फिर आप लोग वीडियो में एंड तक की बने रह सकते हैं, क्योंकि इस वाले वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा। दोस्तों latest unboxings and tech related videos देखने के लिए मेक श्योर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो दोनों ही फोन्स के डिस्प्ले आपको काफ़ी बड़े मिलने वाले हैं, 6.8 इंचेस के आसपास है। तो फोन थोड़े से आपको बल्कि देखने को मिलेंगे, लेकिन जो क्वालिटी है वो आपको वीवो iQOO में काफ़ी बेटर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको क्वाड एच डी यानी कि टू के वाला आपको यहाँ पे पैनल देखने को मिल जाता है। टेक्नो के में आपको सिर्फ सिर्फ फुल एच डी तक ही मिलता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे क्वालिटी वाइज वीवो का डिस्प्ले थोड़ा सा बेटर रहने वाला है। इसके बाद आपको दोनों ही फोन्स में एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है, तो आपको कलर्स काफ़ी पंची देखने को मिल जाएंगे। वैसे मैंने ये चीज़ नोटिस की है, वो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैंने जब सैमसंग S twenty one F E को आईफोन थर्टीन प्रो के साथ मैंने कंपेयर किया, देखिए दोनों ही फोन्स में आपको सैमसंग के ही एमोलेड पैनल मिलते हैं, लेकिन फिर भी जो आईफोन का जो एमोलेड पैनल है वो थोड़ा सा डिफरेंट परफॉर्म करता है। इसकी जो ट्यूनिंग होती है थोड़ी सी अलग होती है। सैमसंग में आपको कलर पंची देखने को मिलेंगे, लेकिन आईफोन में उतने आपको पंची कलर देखने को नहीं मिलते। तो वहाँ से मैंने एक चीज़ मैंने सीखी कि आईफोन का जो एमोलेड पैनल होता है थोड़ा सा डिफरेंट परफॉर्म करता है एंड्रॉइड के कंपेरिजन में। बाकी यहाँ पे प्रोटेक्शन आपको दोनों में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की मिल जाती है, जो कि काफ़ी मजबूत है। स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको यहाँ पे वीवो iQOO में काफ़ी बेटर मिल जाएगा, 144 हर्ट्ज का मिल जाता है, और टेक्नो में आपको 120 हर्ट्ज का मिल जाता है, जो कि वीवो iQOO थोड़ा सा ज़्यादा स्मूथनेस आपको प्रोवाइड करेगा। और बाकी जो डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वीवो iQOO में आपको यहाँ पे 1800 निट्स के आसपास मिल जाती है, और टेक्नो में आपको 700 निट्स की मिलती है। तो डेफिनेटली टेक्नो की जो ब्राइटनेस है काफ़ी कम हो जाती है, लेकिन जो वीवो iQOO है ये धूप में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा, आपको डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको कुछ प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि एच डी आर टेन का सपोर्ट होना, डॉल्बी विजन का सपोर्ट होना। लेकिन अगर हमको एक अच्छा डिस्प्ले वाला अगर हमको फ़ोन चाहिए हो तो वो मेरे हिसाब से होने वाला है वीवो iQOO, क्योंकि यहाँ पे देखिए पहली बात तो आपको इसमें क्वाड एच डी वाला पैनल मिल जाता है, 144 हर्ट्ज का आपको यहाँ पे स्क्रीन रिफ्रेश मिल जाएगा। तो जो इंटरनल जो यहाँ पे इसके फीचर्स है वो काफ़ी मजबूत हैं। लेकिन टेक्नो वाला भी आप लोग डिस्प्ले वाला फ़ोन आप लोग ले सकते हैं। उसका देखिए रीज़न यही रहेगा क्योंकि इसमें आपको कर्व्ड पैनल मिल जाता है। जो कर्व्ड पैनल का जो लुक एंड डिज़ाइन होता है, उसका जो इन हैंड फीलिंग होती है, कोई अगर इसको देखेगा तो डेफिनेटली इसके कर्व्ड पैनल की वजह से इसको बोलेगा कि हाँ ये फ़ोन में कुछ तो बात है, कुछ तो प्रीमियम लगी रहा है। तो उसको देखते हुए आप लोग टेक्नो की तरफ जा सकते हैं। अदरवाइज मेरे हिसाब से वीवो iQOO का डिस्प्ले काफ़ी बेटर रहने वाला है। चिपसेट की बात की जाए, दोनों ही फ़ोन में आपको चिपसेट काफ़ी बेटर मिल जाती है। वीवो iQOO में आपको यहाँ पे क्वालकॉम की तरफ से आने वाली एकदम लेटेस्ट चिपसेट मिलेगी स्नैपड्रैगन एट जेन टू, और टेक्नो में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन थाउजेंड मिल जाती है। दोनों फोर एन एम पे बेस्ड है, इस समय की सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, तो आपको बैटरी का बैकअप काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे एंटुतु स्कोर की बात की जाए तो वीवो iQOO में आपको कुछ तेरह लाख के करीब करीब देखने को मिल जाएंगे, जो कि बहुत ज़्यादा होते हैं। बाकी अगर टेक्नो की बात की जाए तो यहाँ पे आपको एक मिलियन है कि दस लाख के करीब करीब आपको देखने को मिल जाएंगे। देखिए परफॉर्मेंस आपको थोड़ी दोनों में आपको बेटर मिल जाएगी, लेकिन अगर हमको दोनों में से किसी एक को चूज करना हो तो वो होगा वीवो iQOO। पहली बात तो इसमें क्वालकॉम की चिप है जो कि थोड़ी सी महंगी होती है मीडियाटेक के कंपैरिजन में, और थोड़ी सी प्रीमियम भी होती है, और प्लस यहाँ पे ये ज़्यादा पावरफुल भी है। इसके बाद यहाँ पे हमको वीवो iQOO में एक वी टू चिप भी देखने को मिल जाती है। ये बेसिकली यहाँ पे थोड़ा अलग काम करती है। इसके बेसिकली यहाँ पे दो काम है। पहली बात तो जो लो फोटोग्राफी होती है, यानी कि जो अंधेरे में जो होती है, उसको और भी ज़्यादा बेटर मतलब प्रोवाइड करना, आपके तक बहुत ज़्यादा अच्छी डिलीवर करना। जैसे कि आप लोग मान लीजिए अंधेरे में फोटो ले रहे हैं, वो और भी ज़्यादा ब्राइट आएंगी। और प्लस यहाँ पे ये एम ई एम सी का भी यहाँ पे काम करती है, जैसे कि आप लोग गेमिंग कर रहे हो तो उसमें फ्रेम रेट का इंक्रीज कर देना, मतलब आपको स्मूथनेस और भी ज़्यादा बेटर प्रोवाइड करना। तो डेफिनेटली यहाँ पे गेमिंग के लिए दोनों फ़ोन अच्छे होने वाले हैं, लेकिन मेरे हिसाब से वीवो iQOO इसमें भी आगे निकल जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए सॉफ्टवेयर की, तो आपको वीवो आई मीन जो iQOO जो ब्रांड है वीवो की ही सब ब्रांड है, तो आपको इसमें वीवो का सॉफ्टवेयर मिलता है, फन टच OS 13 मिल जाएगा, एंड्रॉइड 13 पे बेस है। तो यहाँ पे अच्छा काम किया गया है कि आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉइड 13 मिल जाएगा और 3 साल तक की आपको मेजर इसमें एंड्रॉइड अपडेट्स मिल जाएंगे, यानी कि 14, 15, 16 आपको सभी मिल जाएंगे। टेक्नो की बात की जाए तो ये एंड्रॉइड 12 पे आता है, प्लस ये हाई OS है और अपडेट्स के बारे में टेक्नो ने कोई बात नहीं की है, तो एंड्रॉइड 13 आएगा कि नहीं आएगा नहीं पता, टाइम पे आएगा नहीं पता। तो फिर बेसिकली आप लोग अच्छे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए वीवो iQOO की तरफ जा सकते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए बैटरी की, तो बैटरी का साइज आपको दोनों में ही अच्छा मिल जाएगा। जैसे कि वीवो iQOO में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है और टेक्नो में आपको five thousand one hundred sixty M H की थोड़ी सी ज़्यादा बैटरी मिलेगी। हालांकि बैटरी बैकअप में आपको कोई भी इशू नहीं होगा, दोनों में ही आपको अच्छा मिल जाए मिल जाएगा। एक दिन तक की तो आपको आराम से मिल जाएगा। लेकिन अगर जहाँ बात आती है फास्ट चार्जिंग की, तो आपको वीवो iQOO में हंड्रेड एंड ट्वेंटी what का चार्जर आपको इसमें इन द बॉक्स में मिल जाता है। वजह कि टेक्नो में आपको सिर्फ सिर्फ फोर्टी फाइव what का ही चार्जर इन द बॉक्स में मिलता है। तो मेरे हिसाब से इस वाले मामले में भी वीवो iQOO आगे निकल जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे सिक्योरिटी की बात की जाए, दोनों फोन्स में आपको यहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, फेस अनलॉक ऑप्शन मिल जाता है, तो उसमें आपको कोई भी इश्यू नहीं होगा। अगर यहाँ पे बात की जाए कैमरास की, तो ये भी एक बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। तो वीवो iQOO में आपको देखिए 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है जो कि OIS के साथ में आता है। 8 मेगापिक्सल का आपको इसमें अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलेगा और 13 मेगापिक्सल का आपको इसमें टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिल जाता है जो कि जूमिंग के लिए काम आता है। बाकी अगर टेक्नो की बात की जाए तो यहाँ पे हमको 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है और यहाँ पे RGBW वाला सेंसर मिलता है, यानी कि रेड ग्रीन ब्लू व्हाइट वाला मिलेगा। ये बेसिकली यहाँ पे 30% ज़्यादा लाइट कैप्चर करता है एक नॉर्मल सेंसर से, तो यहाँ पे इसमें भी लो फोटोग्राफी के लिए यहाँ पे काफ़ी सही चीज़ें रखी हुई है। और ये भी आता है OIS के साथ में। 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है, लेकिन 2 मेगापिक्सल का एक यूजलेस लेंस देखने को मिल जाता है। वीडियो शूट करने की बात की जाए तो वीवो iQOO में हमको 8K वाली हमको क्वालिटी मिल जाएगी, जो कि टेक्नो में हमको नहीं दे रखी हुई है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे 4K वाली हमको क्वालिटी मिलती है। तो अगर हमको यहाँ पे कैमरे के लिए एक अच्छा फ़ोन चाहिए हो तो फिर आप लोग दोनों में से किसी भी तरफ जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी मेरा जो पर्सनल जो रिकमेंडेशन रहेगा वो होगा वीवो iQOO। देखिए इसके यहाँ पे दो रीज़न है। पहली बात तो यहाँ पे आपको एक टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिल जाता है और दूसरी बात यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे, 3 साल तक के मिलेंगे। और हम लोग जानते हैं कि जितने ज़्यादा सॉफ्टवेयर अपडेट्स के साथ फ़ोन आता है उतना ही ज़्यादा वो डे बाय डे बेटर होता जाता है। मतलब जैसे मान लीजिए कि अभी आपके कैमरे में कोई इशू आ रहा है, लेकिन फिर एक अगला अपडेट आया जिसके थ्रू वाला इशू फिक्स हो गया, और टेक्नो में इसके बारे में कोई बात ही नहीं की गई कि अपडेट्स आएंगे कि नहीं आएंगे। तो जो प्रॉब्लम आपको टेक्नो में अभी देखने को मिल रही है वो हो सकता है कि आपको एक साल के बाद भी देखने को मिले, क्योंकि कोई अपडेट्स ही नहीं आएंगे। मतलब ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि कोई मतलब प्रॉमिस नहीं किया इतने महंगे फ़ोन में, तो डेफिनेटली हम मतलब क्या ही बोल सकते हैं। तो डेफिनेटली एक अच्छे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए और एक अच्छे कैमरा एक्सपीरियंस के लिए भी आप लोग यहाँ पे वीवो iQOO की तरफ जा सकते हैं। बाकी अगर सेल्फी की बात की जाए तो आपको वीवो iQOO में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है और टेक्नो में आपको 32 मेगापिक्सल की मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पे आप दोनों ही फ़ोन से सिर्फ और सिर्फ फुल एचडी तक की खाली वीडियो शूट कर सकते हैं। तो यहाँ पे कैमरे के लिए मेरे हिसाब से वीवो iQOO मेरा रिकमेंडेशन रहने वाला है। हालांकि टेक्नो के जो कैमरे काफ़ी सही परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन फिर भी एक अच्छे कैमरा एक्सपीरियंस के लिए आप लोग वीवो iQOO की तरफ जा सकते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए वेरिएंट और की, वीवो iQOO वाला फ़ोन दो वेरिएंट में लॉन्च किया गया है और टेक्नो वाला फ़ोन सिंगल वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। लेकिन यहाँ पे भी एक बहुत बड़ा फर्क है कि वीवो iQOO में जो रैम और रोम है, आपको RAM L P D D R five X वाली मिल जाती है और रोम आपको U F S four point O की देखने मिल जाएगी, जो कि इस समय की बिल्कुल लेटेस्ट है और किसी और फोन में नहीं आ रही है। ये काफ़ी फास्ट है। टेक्नो में भी आपको अच्छी मिल जाती है L P D D R five और U F S three point one की मिल जाती है, लेकिन ये वीवो iQOO के मुकाबले थोड़ी सी कम स्पीड आपको प्रोवाइड करेगी। तो स्पीड के मामले में, ऐप ओपन क्लोज के मामले में भी यहाँ पे वीवो iQOO वाला फ़ोन काफ़ी आगे निकल जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की, तो मेरे हिसाब से आप लोग थोड़े से और ज़्यादा पैसे लगाइए, आप लोग वीवो iQOO की तरफ जाइए, क्योंकि इसमें जो आपको डिस्प्ले मिलता है, आपको इंटरनल इसके फीचर्स काफ़ी बेटर देखने को मिल जाएंगे। जो चिपसेट है क्वालकॉम की तरफ से सबसे ज़्यादा पावरफुल चिपसेट आपको देखने को मिल रही है। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस काफ़ी कमाल का मिल रहा है, अपडेट्स मिल जाएंगे, चार्जिंग भी आपको 120 वाट की मिल रही है। कैमराज इसके आ, मतलब अच्छे हैं, लेकिन ये डे बाय डे बेटर भी होंगे, क्योंकि अपडेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो इशू जो होते हैं वो फिक्स होते जाएंगे। बाकी यहाँ पे टेक्नो की तरफ आप लोग तभी जाइए जब आपको सस्ते में एक अच्छा फ़ोन चाहिए हो। देखिए यहाँ पे इस प्राइस के, इस फ़ोन के प्राइस यहाँ पे काफ़ी कम है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो इसके भी फीचर्स काफ़ी तगड़े हैं। तो इसको देखते हुए अगर आपको एक अच्छा फ़ोन चाहिए हो तो फिर टेक्नो होने वाला है। अदरवाइज बजट अगर आपका ज़्यादा है, 50,000 के आसपास है, तो आपको लोग यहाँ पे वीवो iQOO ही तरफ जाइए। तो I hope कि आपके साइड हाउस क्लियर हो गए होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं।